Hello students and my dear friends, so काफ़ी दिन से वेटिंग तो हो रहा है। नीट एग्जाम दे दिया, कब दिए थे? सितंबर 12 को। 12 सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, 4 महीना हो गया है एग्जाम दिए हुए, अभी तक तो कुछ रिपोर्ट नहीं है काउंसलिंग का। समझ रहे हैं, तकलीफ हो रहा है, ठीक है। और इनफैक्ट जो बच्चे का सिलेक्शन हो चुका है, पता है मेरा मार्क्स इतना आ रहा है, सीट मिलेगा, फिर भी वेट कर रहे हैं, ठीक है। और अब तो लग रहा है कोरोना आ गया है, काउंसलिंग कब होगा। तो आप सभी के लिए गुड न्यूज़ है। गुड न्यूज़ सुनाने से पहले मैं बताना चाहूँगा कि अगर आपने अभी भी आप मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर दीजिए, क्योंकि अभी नीट का काउंसलिंग का जो भी इन्फॉर्मेशन होगा आपको सारा इन्फॉर्मेशन शेयर की मिलेगा टाइम टू टाइम, ठीक है। सो welcome, मैं हूं प्रिंस भैया और स्वागत करता हूं आपका आपके favourite YouTube channel the xavi foundation पे। सो इन्फॉर्मेशन कुछ ऐसे है कि देखिए, आपको इसका पहले वीडियो में मैं ये बता चुका था, क्या बताए थे कि जो all India quota का काउंसलिंग का जो सीट है, कि जैसे कि रिजर्व एसटी का कितना परसेंट है, एस सी का कितना है, ओबीसी का कितना है, ये सारे इन्फॉर्मेशन आपको दे चुका था मेरे पिछला वीडियो में। जो नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन पर लिंक होगा, आप विजिट कर सकते हो, ठीक है। और आज का ये इन्फॉर्मेशन है कि आपका all India quota neet counselling का डेट आ चुका है, कब से होगा। तो देखिए, सबसे पहले <coughs> कुछ इस तरह का डेट होगा, एक्सक्यूज मी, सेवनटीन्थ एटीन्थ, ये 2 दिन होगा, आपको सीट मैट्रिक्स मिलेगा। कहाँ पे चेक करना है, कैसे चेक करना है, डिस्क्रिप्शन में लिंक सब दिया हुआ होगा, आपको वहाँ से मिल जाएगा इन्फॉर्मेशन। तो 17 से 18 को सीट मैट्रिक्स मिलेगा, यानी कि जो आपका all India quota का 15% का जो भी कॉलेज है, जहाँ जहाँ का जितना जितना सीट है वो आपको मिल जाएगा। आप ऑनलाइन इसे डाउनलोड कर सकते हो। ऑफिशियल वेबसाइट बता देता हूँ, ठीक है, M C C dot N I C dot in, ये ऑफिशियल वेबसाइट में आप विजिट करिएगा तो आपको सारा इन्फॉर्मेशन देखने को मिलेगा। अगर किसी भी तरह का आपको प्रॉब्लम हो रहा है, ठीक है, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, आपको लिंक मिल जाएगा। इस चैनल के नीचे में जो डिस्क्रिप्शन होगा वहाँ पे आपको मेरा टेलीग्राम का चैनल मिलेगा, टेलीग्राम का लिंक मिलेगा, या तो आप डायरेक्ट सर्च कर सकते हो the xavi X A V I xavi foundation, वहाँ पे जाएंगे, इस चैनल का लोगो आपको दिखेगा, तो आप वहाँ से ज्वाइन हो सकते हो। सो आपको सारा इन्फॉर्मेशन, आपको जो भी स्टेप बाय स्टेप होगा आपको मिल जाएगा, क्योंकि इस बार all India quota का काउंसलिंग 4 स्टेप में होगा एंड पांचवा भी होगा जो स्ट्रे वैकेंट राउंड भी होगा, वो भी all India quota का बेसिस पे ही होगा, रिस्पेक्टिव स्टेट को वो सीट नहीं मिलेगा। इसी के लिए आपको अलर्ट रहना है, ठीक है, और आपको तैयारी रखना है। सो कुछ इस तरह का डेट आया हुआ है, देख सकते हो आप, जैसे कि सेवनटीन से एटीन को आपको क्या मिल रहा है, सीट मैट्रिक्स मिल जा रहा है कि इतना इतना सीट है, ठीक है। फिर आपका काम चालू हो रहा है nineteenth to twenty fourth of January. फिर से बता दूं हिंदी में, 19 से लेकर के 24 जनवरी तक क्या करना है इसमें आपको, देखिए 19 तारीख से लेकर के 24 तारीख के अंदर का जो ड्यूरेशन है वो ये रे-, वो रजिस्ट्रेशन का टाइम आपको दिया जा रहा है, आप रजिस्ट्रेशन कर लीजिए।
24 तारीख को वो क्लोज हो जाएगा। आप उस दिन आप ये दिमाग में मत रखिएगा कि 12 बजे क्लोज होगा रात को, ये डेट हाईलाइट करके मेंशन किया हुआ, रात को नहीं दोपहर का 12 बजे ये आपको मेंशन किया हुआ, यानी कि आपको दोपहर को 12 बजे मानना है कि दोपहर 12 बजे आपका रजिस्ट्रेशन बंद हो जा रहा है। फिर आपको टाइम दिया जा रहा है 3 बजे तक पेमेंट करने का। अगर आप रजिस्ट्रेशन के अलोंग पेमेंट कर दो तो वेल एंड गुड, या तो फिर आपको टाइम मिलेगा 3 बजे तक का पेमेंट करके उसको क्लियर कीजिए। उसके बाद आपको 4 से लेकर के 11:55 तक, यानी कि 12 बजे से 5 मिनट पहले हो रहा, ठीक है। तो उस टाइम आपको क्या करना है, जो आपने सीट को सेलेक्ट किया है, सीट मैट्रिक्स को देख के उस पर आपको सीट लॉक लगा देना है कि हाँ ये सीट ले लिए है, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद आपको वेट करना है, ठीक है। 25-26 वेरिफिकेशन होगा, ठीक है, 27-28 प्रोसेसिंग होगा। ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जनवरी को क्या होगा, ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जनवरी को आपको आपका सीट मिल जाएगा, सीट अलॉटमेंट हो जाएगा ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जनवरी को, ठीक है। 29 जनवरी को आपको सीट मिल जाएगा, 30 जनवरी को रिपोर्टिंग टाइम होगा। ये रहा first round counselling all India quota का इन्फॉर्मेशन, ठीक है। किसी भी तरह का अगर प्रॉब्लम है, कुछ पूछना है तो कमेंट कीजिए। Telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए, फिर से बता रहा हूँ the xavi foundation Telegram पे जाकर डायरेक्ट सर्च करेंगे तो चैनल का लोगो मिलेगा, आप वहाँ पर ज्वाइन हो सकते हो आपको करंट इन्फॉर्मेशन के लिए, ठीक है। और क्योंकि second round, third round, fourth round का जो भी काउंसलिंग का जो भी इन्फॉर्मेशन होगा आपको दिया जाएगा। चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करके साथ ही नोटिफिकेशन जो बेल बटन आएगा उसको क्लिक कीजिएगा, क्योंकि आपको तुरंत इन्फॉर्मेशन उससे मिल जाएगा, ठीक है। और अगर आप पढ़ाई स्टार्ट कर दिए हो, क्योंकि अभी आपको सिंसियर हो जाना है, ठीक है, क्योंकि देखिए NEET counselling तो अभी स्टार्ट हो जा रहा है, ठीक है, एंड फेब तक चलेगा, देन फेब तक ख़त्म हो जाएगा। फिर आपके पास हाथ पे टाइम नहीं होगा। अगर जो नेक्स्ट ईयर के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आपको अभी से स्टार्ट कर देना है। You should not waste your time, you should start from now, अभी से स्टार्ट कर दीजिए, ठीक है। सो पढ़ाई करते रहिए, जो नया साल के लिए मतलब 2022 के लिए तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। किसी भी तरह का डाउट हो रहा है तो मुझे मैसेज कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन पे आप मैसेज कर सकते हो, टेलीग्राम पे जुड़ सकते हो, ठीक है। और आपका जो भी डाउट हो रहा है आप उसे क्लियर कीजिए। केमिस्ट्री का स्टार्ट कर चुके हैं वीडियो, ठीक है। केमिस्ट्री का चैप्टर 1 खत्म भी होने वाला है, लगभग एटॉमिक स्ट्रक्चर हम लोग खत्म कर चुके हैं। चैप्टर 2 पीरियोडिक टेबल स्टार्ट करेंगे एंड फिजिक्स भी आपका स्टार्ट होगा। फिजिक्स आपका स्टार्ट हो जाएगा नेक्स्ट 15 तारीख से आपको फिजिक्स स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। 15 से फिजिक्स स्टार्ट होगा। एंड जो भी फिजिक्स में आपको बहुत जन को ऐसा है कि बायो का स्टूडेंट है, मेरा फिजिक्स वीक है, डोंट वरी यार, मैं हूँ ना यार, फिजिक्स के प्रॉब्लम क्या है, कुछ नहीं है प्रॉब्लम, ठीक है। क्योंकि देखिए नीट कोई आईआईटी एडवांस लेवल का क्वेश्चन नहीं आ रहा है, नीट में सिंपल क्वेश्चन हो रहा है, बस थोड़ा सा प्रैक्टिस चाहिए। अगर हम ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे तो बहुत अच्छा होगा। तो हम इस वीडियो पर आप देख सकते हो, हम एक एक क्वेश्चन तक करवाते हैं, मतलब अगर आप लगभग वीडियो देख लो तो आपको पूरा अच्छा फील आ जाएगा, मतलब कि मज़ा आ जाएगा, ठीक है। ऐसा नहीं कि अब देखिए लॉकडाउन चल रहा है, वैसे ही हम कैसे जाके कोटा में पढ़ाई कर रहे हैं या मतलब जो क्लास होता है वो रेगुलर क्लास नहीं हो पा रहा है, तो इसमें बहुत बच्चे का प्रॉब्लम हो रहा है, ठीक है। सो आप कहीं भी पढ़ रहे हो तो वेल एंड गुड, पढ़ते रहिए, प्रिपेयर कीजिए, ठीक है। और आप इस चैनल पे भी देख सकते हो, ठीक है। तो सारा चैनल जो भी वीडियोस आएगा आप उसे टाइम टू टाइम देखते रहिए, है ना। पढ़ाई को चालू रखिए, कहीं पर भी अगर टेस्ट ज्वाइन किए हो तो प्लीज़ रिक्वेस्ट है, जो गलती हो चुका है, जो कर रहे हैं वो गलती मत कीजिए, टेस्ट को टाइम टू टाइम दीजिए, ठीक है। टेस्ट को टाइम टू टाइम दिया कीजिए। और फिर फिजिक्स में अगर आपको वीक लग रहा है तो आप ज़ीरो से स्टार्ट कीजिए, क्योंकि देखिए स्टार्ट किया जा सकता है। अगर फिजिक्स में कुछ नहीं आ रहा है ना आपको तो आप स्टार्ट कर सकते हो, अभी भी टाइम है, अभी भी आपके पास छः सात महीना, इनफैक्ट छः महीना एटलीस्ट अभी भी टाइम है, जून से पहले आपका नीट नहीं होने वाला, ठीक है। तो आपके पास छः महीने टाइम है, आप अभी से अगर लगा रहिएगा ना, चार पाँच घंटा फिजिक्स को दीजिएगा ना, तो आपको आराम से आपका फिजिक्स हो जाएगा, ठीक है। ऐसे भी ट्वेल्थ का स्टूडेंट्स फिजिक्स में ट्वेल्थ का तो थोड़ा मोड़ा पता होगा ही, बाकी जो इलेवन का है वो भी कंप्लीट होगा। इलेवन से फिजिक्स हम भी स्टार्ट करेंगे, बेसिक से स्टार्ट करेंगे, जो बेसिक मैथ्स होता है तो वहाँ से हम स्टार्ट करेंगे, वेक्टर से स्टार्ट करेंगे, पूरा ट्वेल्थ तक का मॉडर्न फिजिक्स खत्म करेंगे। तो अगर आपका फिजिक्स में डर लग रहा है ना, तो डर को निकालना है, निकालना तो आप ही को है यार, कौन निकालेगा डर को, ठीक है। तो पढ़े रहिए, लगे रहिए, कीप स्टडिंग, वर्क हार्ड और उम्मीद मत छोड़िए, ठीक है। सो एंड हम जम के पार्टिसिपेट कीजिए all India counselling के लिए, and all the best, keep studying. So bye bye, take care.